ये देखिए, बहुत प्यारे लग रहे हैं दोनों के दोनों, इतने सुंदर लग रहे हैं। तो भाई चलो, ये सेवा भी कंप्लीट हुई। मुझे लग रहा था पता नहीं बन पाएगी नहीं बन पाएगी, इस बार बहुत सब हौच पौच हो गया, इतना ज़्यादा। Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज ना आपको लग रहा होगा कि मैंने व्लॉग कहाँ से शुरू किया, तो भाई मैं आई हूँ, देखिए पहचानिए, मैंने लास्ट टाइम आपको दिखाया था कि ये कौन सी जगह है। तो मैं आई हूँ आई I am campus मंदिर है ना, मंदिर की ड्रेस मुझे पहनानी थी आज, क्योंकि मैंने बोला हुआ था कि दिवाली के लिए ड्रेस मैं पहनाऊंगी, तो वो ड्रेस बना के आज मैं पहनाने आई हूँ। और क्योंकि दिवाली पे तो देखिए टाइम नहीं मिलेगा, तो आज मैंने सोचा कि आज पहना के आती हूँ। तो सबसे पहले तो आप लोगों को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, हैप्पी धनतेरस। तो मैंने सोचा आज धनतेरस वाले दिन इनको ड्रेस पहना देती हूँ आके। तो चलिए फटाफट जो है ना मैं इनको ड्रेस पहनाती हूँ और फिर आपको कराती हूँ दर्शन। तो भाई ड्रेस पहना दी है और देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, सामने से दर्शन कराती हूँ आपको। ये देखिए बहुत प्यारे लग रहे हैं दोनों के दोनों, इतने सुंदर लग रहे हैं। तो भाई चलो ये सेवा भी कंप्लीट हुई। मुझे लग रहा था पता नहीं बन पाएगी नहीं बन पाएगी, इस बार बहुत सब हौच पौच हो गया, इतना ज़्यादा लेट हो गया ना सारा काम कि मेरी दिवाली की तैयारी भी अभी तक कुछ भी नहीं हुई है। और आज धनतेरस भी आ गई है, बट ठीक है अब जो भी है करना तो है ही, पर ये सेवा कंप्लीट हुई तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। तो देखिए ये इस तरीके का कपड़ा था, एकदम सीक्वेंस में था, एकदम बढ़िया ब्राइट रेड कलर का। तो मेरा मन था कि मैं रेड ही इनको पहनाऊं दिवाली के लिए। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। तो चलिए अब यहाँ का, अरे बाप रे, काम हो गया है कंप्लीट। और अब हम चलते हैं मार्केट, कुछ सामान लेते हैं, उसके बाद घर चलते हैं। भाई थोड़ी बहुत तो दिवाली की डेकोरेशन स्टार्ट करें, अभी तक कुछ भी नहीं किया मैंने। इस बार क्या हुआ था ना, अचानक से एक से एक, कभी <laughs> सारे जो रेगुलर कस्टमर थे ना, सबको एकदम लास्ट लास्ट में याद आ रहा है कि ड्रेसेस चाहिए, और मैं मना भी नहीं कर पाई क्योंकि त्यौहार का टाइम है यार, सबको उम्मीद रहती है कि हमारे लाला अच्छी अच्छी ड्रेसेस पहने, तो मैंने मना नहीं किया। मतलब एक बार तो मन हो रहा था कि मना कर दूं, बट फिर पता नहीं कान्हा जी के काम के लिए ना मना नहीं होता मेरे से।
तो अपने सब काम छोड़ के ना ये सारे काम किए हैं, ड्रेसेस बना बना के, मतलब आप सोचिए मैंने कल रात तक ड्रेसेस बना के जो है ना रात को डिलीवर करी हैं। इतना ज़्यादा हौच पौच हो गया ना, तो आज मैंने बिल्कुल कल शाम को सबको बोल दिया कि भाई अगर अब कोई बोलेगा ना मैं बिल्कुल नहीं दे पाऊँगी, सॉरी, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेट हो गया क्योंकि मेरे घर का भी कोई काम नहीं हुआ है। तो इसीलिए आज सुबह सुबह, कल रात को मैंने ये वाली ड्रेस कंप्लीट की और आज सुबह मैं फटाफट इनको जो है ना पहनाने आई हूँ। तो चलिए अब अपने घर के काम शुरू करते हैं, मार्केट चलते हैं सबसे पहले और देखते हैं कुछ छोटा मोटा सामान लेना है। दिए जो नॉर्मल वाले थे वो तो ले लिए हैं, थोड़े से डिज़ाइनर जो ग्यारह दिए पूजा के लगते हैं ना वो मुझे लेने हैं अभी। तो चलिए फटाफट से चलते हैं मार्केट, दिए खरीदते हैं और आज धनतेरस के लिए देखते हैं कि क्या ख़रीदना है। एक दो चीज़ें दिमाग में है, अगर मिल गई तो समझ में आई, बजट में आई तो वो लेंगे। तो चलिए चलते हैं फटाफट।
और वापस आने के बाद ना हमने तोरण लगानी शुरू की। ये देखिए ये वो तोरण है, अभी आपको दिखाती हूँ मैं। ये वाली तोरण हमने बनाई थी और बहुत ही सुंदर बनी, मतलब उम्मीद नहीं थी कि फ़र्स्ट टाइम में हम इतनी सुंदर तोरण बना लेंगे। तो आप देखिए कितनी प्यारी लग रही है। और फिर रात को जो है ना हम लोगों ने यहाँ पर बालकनी में ना छोटी छोटी सी कीलें लगा दी थी और यहाँ पर ये छोटे छोटे से डेकोरेशन के लिए मैंने ना बर्ड्स मंगवाए थे। बर्ड्स के कटआउट हैं बहुत छोटे छोटे से, देखिए इस तरीके के। तो ये और जो एक बंधनवाल का जो साइडों में हम लगाते हैं ना बीच में, क्या बोलते हैं उसे मुझे नहीं पता, डेकोरेशन के लिए यूज़ होता है, वो भी हम यहाँ पर सारे ना लगा देंगे तो बहुत ही सुंदर लगेगा। बालकनी में बाहर की तरफ से ना बड़ा अच्छा सा दिखेगा। देखिए ये वाला जो होता है ना, इनको भी बीच बीच में लगा देंगे और बीच में बर्ड्स लग जाएंगी। तो मैंने सोचा बस इतना ही कर पाएंगे, इससे ज़्यादा तो अब टाइम भी नहीं है, पूरा पूरा दिन इसी चीज़ में लग जा रहा है, <laughs> टाइम मिला ही नहीं इस बार कुछ भी करने का। देखिए सामने भी लाइट्स लग गई हैं, कितना सुंदर लग रहा है सब। दिवाली में बस यही मज़ा आता है कि लाइटें इतनी सुंदर लगती हैं सब तरफ, बहुत ज़्यादा। देखिए लग गए हैं सारे के सारे कटआउट्स और बहुत सुंदर लग रहे थे देखने में, एकदम बड़ा अच्छा सा लग रहा था। तो चलिए ये वाला काम भी निपटा, अब बाकी देखेंगे कि क्या करना है। बहुत ज़्यादा, क्योंकि इस बार शॉपिंग भी नहीं हुई तो बट यही ठीक है।
और ये देखिए धनतेरस पे ना मैंने ख़रीदे हैं ये लक्ष्मी जी के चरण चांदी के। मेरा मन था क्योंकि मेरे पास चांदी में नहीं थे ये, तो मैंने सोचा कि चलिए इस बार ये ख़रीद लिए जाएं। और ये जो है ना कान्हा और लाडो ने अपने लिए लिए हैं, छोटे वालों ने, इसको शायद नज़रिया बोलते हैं, तो बड़ा अच्छा सा लग रहा था उनके गले में पहनाने के लिए। मैंने उनके लिए चेन ले ली क्योंकि जो बड़े वाले हैं ना उनके पास तो गोल्ड की चेन है, वो तो अपनी गोल्ड की चेन पहनते हैं, छोटों के पास नहीं था। तो फिर ये मैंने उनके लिए
आज ले ली। तो ये उन दोनों को पहना देंगे और ये हमारे चरण हो गए लक्ष्मी जी के। तो ये हमने धनतेरस पर लिया। इस बार बर्तन वगैरह तो नहीं खरीदे क्योंकि सब थे, कुछ ऐसा नहीं था जिसकी ज़रूरत हो, तो इसीलिए ये सब तो नहीं खरीदा। ये हाँ, ये काम की चीज़ें थी तो ये फिर मैंने ले ली, तो मिल भी गई, बड़ी मुश्किल से मिला। पता है लक्ष्मी जी के चरण तो मिल ही नहीं रहे थे, जहाँ पूछो सब बोल रहे थे ख़त्म हो गए हैं, ख़त्म हो गए हैं। अरे बाप रे, मैंने कहा इतना क्या सबने खरीद लिए कि ख़त्म ही हो गए भाई। तो ये भी मेरा थोड़ा सा हैवी लेने का मन था, बट कुछ मिला ही नहीं तो फिर मैंने यही ले लिया। मुझे ना वो थोड़े से मोटे वाले जो आते हैं ना वो चाहिए थे, बट खैर ठीक है, जो भी मिला अच्छा मिल गया, यही आने होंगे, बस यही समझ सकते हैं। तो मैंने यही ले लिए, वरना मैंने दो तीन साल पहले जब देखे थे तो वो बहुत सुंदर थे, इससे थोड़े से छोटे थे लेकिन मोटे बहुत थे, तो मुझे वो बहुत पसंद थे। तभी से मेरी इच्छा थी कि मैं लूँगी ये, बट आज तो मिल ही नहीं पाए, आज यही मिले तो फिर मैंने यही ले लिए। तो देखिए ये दोनों चीज़ें हमने धनतेरस पर शॉपिंग की।
और ये शाम के समय हो गई है पूजा शुरू धनतेरस की। तो पूजा और हवन अजय कर रहे हैं और मैं बस ना उनकी असिस्टेंट रहती हूँ पूजा के दिन, क्योंकि <laughs> मैं उतना ज़्यादा पूजा वूजा प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाती हूँ, मुझे नॉर्मल पूजा होती है। अजय बहुत अच्छे से करते हैं, तो पूजा पाठ का काम जो है ना, कुछ भी हवन करना हो तो वो अजय करते हैं और मैं उनको सब सामान ला ला के देती रहती हूँ। खैर चलिए, आप सभी को धनतेरस की खूब खूब शुभकामनाएं और इसी के साथ मैं आज का व्लॉग यहीं पर एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपसे कल। Till then take care and bye bye.